राजीव बहुत जरूरी आपसे समझना इस विपक्षी एकता मिशन को काम्याब करने में नितीश लगभग लगभग सफल होते नजर आ रहे हैं एक तरह से बहुत बड़ी प्लब्दी कही जाएगी भई पार्टियों के विपक्षी पार्टियों के धुरंदरों को एक मंच पर लाने में और 23 जून की बहट चली 12 जून वो सफल नहीं हो पाई तेज जून को बुला रहे हैं नाम भी सामने आ गए हैं कौन कौन आ रहा है लेकिन ये समझना चाहूंगी राजीव टीमसी वर्सिस सीपीम आप पार्टी वर्सिस कॉंग्रेस कैसे कैसे ये गडबंधन होगा कैसे समझोता होगा क्या रणनिती होगी कितना ये मोर्चा कितन मजबूत होता हुआ दिख रहा है दोजार चॉबिस की नजर से देखिए पहली बात तो ये है कि बहुत लोगों के दिमाग में ये बात होगी कि ये आखिर में ये बैठक पटना में क्यूं हो रही है तो उसके लिए ये है कि नितीश कुमार एक ऐसे नेता देश में है जिनों ने बीजेपी के साथ तो गटबंदन में लंबा समय बिताया है और कॉंग्रेस और आरजेडी के साथ भी कटबंदन में रहे हैं और अभी भी हैं तो इसलिए बहुत सारे राजनितिक दल ऐसे हैं जो कॉंग्रेस से अपने आपको अच्छूत मानते हैं और कॉंग्रेस उनको अच्छूत मानती है लेकिन वो नितीश कुमार से हैं तो इसलिए किसी दूसरी जगह पर ये बैठक हो ये संभव नहीं था कॉंग्रेस अगर अपनी जगह पर करती या केजरी वाल करते या मंतब अनरजी करती तो उसमें कॉंग्रेस असहज होती कमनिस्ट असहज होते लेकिन नितीश कुमार पटना में कर रहे हैं और वो कि पर करम रखा गया और ज्यादतर नेताओं ने अपनी सहमती दी है अभी कल की प्रेस कॉंफरेंस में जितने नेताओं के आने की बात कही गई है अगर सच में वो सारे के सारे आते हैं सारे टॉप कम्मिनिस्ट लीडर्स मंतब अनरजी अर्विंद के इजरिवाल राहूल गा करना और चुनाओ एक साथ लड़ना ये इतना आसान है क्या दूसरी बात ये है कि 23 जून का जो दिन है वो एक मज़ेदार या रोमांचक दिन भी होगा क्योंकि एक तरफ तो विपक्ष की बैठक पटना में हो रही होगी दूसरी तरफ प्रधानमंती नरिद मोदी 10 लाग लुए अपर्धी जनताफा पार्टी के कारेकरताओं से रूबरू होंगे 2024 चुनाओं के लिए श्यामा प्रसाद मुखर जी जो कि आप भारती जंसिंग के संस्था पकरे पूर पार्टी के श्यामा प्रसाद मुखर जी की की देथ ऐन्विरसरी उस दिन है और भारती जंता 25 जुन को रवीवार पढ़ रहा है और उस दिन प्रदान मंतरी के मन की बात 11 बजे कारिकरम भी आएगा तो उसमें इन बातों का विपक्षियों का जिक्र वो करते हैं नहीं करते हैं तो 23 और 25 जुन इसलिए मुझे लगता है कि बड़ा मैं तो पूर सियासी दिन होगा सवाल ये उठता है कि प्रदान मंतरी नरिंद मोदी जब 14 और 19 में चुनाव लड़े थे तब उनके पास बहुत मजबूत गडबंधन के लोग थे अकाली दल था शिवसेना था 19 में जेडियू था तो अब इस बार 2024 में अपने सहयोगियों को भारती जंता पार्टी को चुनन और चुनना पढ़ रहा है और देखना पढ़ रहा है कि कहां किसके साथ वो समझोता कर सकते हैं इस समय उनके पास गडबंधन के लोग उतनी मजबूत इस्तिती में नहीं है बारती जंता पार्टी लेकिन अकेले दम पर इतनी मजबूत हो चुकी है कि शायद उसे झाल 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 झाल